हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग royal Indian navy RIN mutiny को डिटेल में कवर करेंगे। ये जो आप देख रहे हैं ये है ब्रिटिश इंडिया की coast line just before second world war. और इस कोस्ट लाइन को अगर आप कंपेयर करोगे ब्रिटिश इंडिया के लैंड बॉर्डर से तो ये लैंड बॉर्डर से कहीं ज़्यादा थी और एक एस्टिमेट के हिसाब से ये कोस्ट लाइन लैंड बॉर्डर की थ्री टाइम्स हुआ करती थी। बट अगर बात करें रॉयल इंडियन नेवी की तो it was a skeleton service, बहुत ही कम लोग थे रॉयल इंडियन नेवी में। तो फिर क्वेश्चन ये आता है कि ब्रिटिश इंडिया की कोस्ट लाइन को गार्ड कौन करता था? ब्रिटिश इंडिया की कोस्ट लाइन को गार्ड करती थी रॉयल नेवी, यानी ब्रिटिश नेवल वॉरफेयर फोर्स, और इसके लिए रॉयल नेवी को हर साल एक लाख पाउंड भारत से दिए जाते थे। बट हुआ क्या कि रॉयल इंडियन नेवी की संख्या जो साल 1939 में मात्र 1200 के आसपास थी, उसे बहुत तेज़ी से बढ़ाया गया सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान। रॉयल इंडियन नेवी के लिए मास स्केल पर रिक्रूटमेंट किए गए और देखते ही देखते 1944 तक रॉयल इंडियन नेवी के मेंबर्स की संख्या 30,000 से भी ज़्यादा कर दी गई। 1200 से डायरेक्टली 30,000 हो जाना मतलब 25 टाइम्स, 25 गुना, और वो भी मात्र पाँच सालों में। और ये मास स्केल रिक्रूटमेंट कोई ऑफिसर ग्रेड के लिए नहीं हुआ था, यहाँ पर पूरी तरह नेवल रेटिंग्स को रिक्रूट किया गया था। नेवल रेटिंग्स मतलब नेवी के जूनियर मोस्ट मेंबर्स, जिन्हें हर तरह के छोटे मोटे काम दिए जा सकते थे, इंक्लूडिंग शिप्स पर झाड़ू लगाना। और हमने ये तो देखा ही कि नेवल रेटिंग्स की संख्या बहुत तेज़ी से बढ़ाई गई थी, बट उस हिसाब से ब्रिटिशर्स ने नेवी में फैसिलिटीज़ और इंफ्रास्ट्रक्चर के इंतज़ाम को नहीं बढ़ाया था। इसकी वजह से इन नेवल रेटिंग्स को जो एकोमोडेशन की फैसिलिटी मिली वो बहुत ही बेकार थी। खाना और भी ज़्यादा बेकार, बिल्कुल थर्ड क्लास। इन नेवल रेटिंग्स को रेशियल डिस्क्रिमिनेशन भी झेलना पड़ता था। एक तो ऑफिसर ग्रेड पर सिर्फ वाइट्स, मोस्टली वाइट्स, और इनके पास ना कोई चांस था प्रमोशन का और ना ही इनकी सैलरी अंग्रेज़ों जैसी थी। और क्योंकि ये लोग ट्रेंड भी नहीं थे तो छोटी मोटी गलती होने पर इनको गालियाँ भी सुनाई जाती थी। इन सब कारणों की वजह से नेवल रेटिंग्स काफ़ी ज़्यादा परेशान थे। फिर एक इंसिडेंट हुआ। ब्रिटिश ऑफिसर्स ने कहा कि एक नवंबर 1945 नेवी डे की तरह सेलिब्रेट किया जाएगा। इन रेटिंग्स को कहा गया कि आप नेवी शिप्स को ब्रिटिश फ्लैग्स वगैरह लगाकर अच्छे से सजा दो, क्योंकि इस खास मौके पर शिप पर बहुत सारे स्पेशल गेस्ट भी आएंगे। नेवल रेटिंग्स ने दिन भर इन शिप्स पर ब्रिटिश झंडे लगाए और ऐसे में एच एम I S तलवार की नेवल रेटिंग्स का गुस्सा अंदर ही अंदर भड़क रहा था। एच एम I S तलवार की नेवल रेटिंग्स के एक ग्रुप ने डिसाइड किया कि सुबह होने से पहले नेवी डे की तैयारियों को पूरी तरह से बर्बाद कर देंगे। इन्होंने ब्रिटिश झंडे हटाकर क्विट इंडिया, रिवोल्ट नाउ और किल द ब्रिटिश जैसे झंडे नेवी शिप्स पर चारों तरफ लगा दिए। इसके बाद लंबी कार्रवाई हुई और कई सारे नेवल रेड्स को अरेस्ट कर लिया गया। इसके अलावा उन दिनों न्यूज़पेपर में खबर आई कि ब्रिटिश गवर्नमेंट आईएनए ट्रायल्स अब पब्लिकली करेगी। आईएनए ट्रायल्स तो 1943 से ही चल रहे थे, बट अब ब्रिटिश गवर्नमेंट 1945 के नवंबर दिसंबर महीने में ट्रायल्स को पब्लिकली करने वाली थी रेड फोर्ट पर।
इस खबर ने पूरे देश को हिला के रख दिया था और इस खबर ने इन नेवल रेटिंग्स को भी काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट किया। इन सब चीज़ों के साथ इन नेवल रेटिंग्स को इंडोनेशिया या फिर इजिप्ट भेजे जाने से भी शिकायत थी और ये चाहते थे कि इनके जिन साथियों को इंडोनेशिया या फिर इजिप्ट भेजा गया है उनको वापस लाया जाए। इन सब कारणों के चलते एच एम I S की नेवल रेटिंग्स ने सेवनटीन्थ फरवरी 1946 की रात को डिसाइड किया कि अब इन्हें कोई बड़ा कदम उठाना पड़ेगा। बट क्वेश्चन ये था कि ये सभी नेवल रेटिंग्स को अपने साथ कैसे लाएं ताकि इनकी मुहिम में ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ पाएँ। इनके पास एग्जाम्पल था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का। इन्होंने सोचा कि गांधी जी ने सॉल्ट टैक्स को मुद्दा बनाया क्योंकि सॉल्ट इंसान की रोज़मर्रा की चीज़ों में से एक है। इसे मुद्दा बनाकर गांधी जी ने पूरे देश को अपने साथ ले लिया था। नेवल रेटिंग्स भी कुछ ऐसा ही करना चाहते थे, इसीलिए इन्होंने फूड को अपना मुद्दा बनाया। इनको घटिया खाना दिया जाता था, इसको मुद्दा बनाया क्योंकि हर एक नेवल रेट इस बात से परेशान था। इन्होंने स्लोगन दिया नो फूड नो वर्क, यानी ना खाएंगे और ना ही काम करेंगे। इस स्लोगन के साथ एच एम I S तलवार पर नेवल रेटिंग्स ने स्ट्राइक कर दी और 18 फरवरी 1946 की सुबह से ही ये हंगर स्ट्राइक पर चले गए। ये मैसेज इन्होंने दूसरी नेवल शिप्स को भी भेज दिया। दूसरी जगह के नेवल रेटिंग्स भी इस मुहिम में जुड़ गए और जगह-जगह कांग्रेस, मुस्लिम लीग और कम्युनिस्ट फ्लैग अब हर जगह दिखने लग गए थे। टोटल 88 नेवल शिप्स थे उस टाइम पर। उनमें से 78 नेवल शिप्स के नेवल रेटिंग्स पूरी तरह से इस स्ट्राइक में जुड़ चुकी थी और इस तरह 18 फरवरी 1946 को शुरू हुई RIN Mutiny. नेवल रेटिंग्स अब अपने शिप्स को छोड़कर कांग्रेस, मुस्लिम लीग और कम्युनिस्ट फ्लैग को अपने हाथों में लिए मुंबई की सड़कों पर आ चुके थे। मुंबई के आज़ाद मैदान में इनकी एक मीटिंग हुई जहां पर release INA, withdraw Indian troops from Indonesia जैसे नारे लगाए गए और यही सब इनकी डिमांड्स भी थी। सिविलियंस अपनी सिंपैथी दिखाते हुए इनके लिए खाना लेकर आने लगे क्योंकि ये बात अब सबको पता थी कि नेवल रेटिंग हंगर स्ट्राइक किए हुए हैं। अब ज़रूरत ये थी कि इस स्ट्राइक को ऑर्गेनाइज पॉलिटिकल मूवमेंट बनाया जाए। इन लोगों ने एक 14 मेंबर कमेटी बनाई जिसका नाम था NCSC, यानी naval central strike committee. President थे एम एस खान और वाइस प्रेसिडेंट थे मदन सिंह। इनकी ये स्ट्राइक पूरी तरह से सेक्युलर थी और इस स्ट्राइक को 1857 रिवोल्ट की ही तरह एक बड़ा रूप देने के लिए इन्होंने नेशनल लीडर्स को अप्रोच किया। इन्होंने सरदार वल्लभ भाई पटेल और मोहम्मद अली जिन्ना को अप्रोच किया, बट नेशनल लीडर्स ने इनके इस कदम को सही नहीं माना और बोला कि चुपचाप सरेंडर कर दो और वापस नेवल शिप्स पर लौट जाओ। इसी के साथ साथ नेशनल लीडर्स ने इनको भरोसा दिलाया कि अगर आप ऐसा करते हो, हमारी बातें मानते हो, तो आपको विक्टिमाइज़ नहीं किया जाएगा, इसकी हम कोशिश करेंगे। अब नेवल रेटिंग्स के लिए आगे कोई रास्ता नहीं था। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ऑलरेडी अपनी आर्मी ट्रूप्स छोड़ दिए थे इनके पीछे और नेशनल लीडर्स ने भी इस मुहिम को आगे बढ़ाने से मना कर दिया। ऐसे में इन्हें सरेंडर करना ही पड़ा। इस तरह 23 फरवरी 1946 को ये RIN Mutiny समाप्त हो गई। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में समझने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.